तो भाई आज की वीडियो है हमारी लास्ट वीडियो चैनल की नहीं बलकि Strongest Playing 11 for IPL 2024 की जो हमारी वीडियो सीरीज चल रही थी उसकी लास्ट वीडियो है क्योंकि नौ टीमों के बारे में हम अलिडी बात कर चुके हैं अगर आपने किसी भी टीम की वीडियो नहीं देखी है जहां हमने उसकी Strongest Playing 11 for IPL 2024 बताई थी तो चिंता नहीं करने का आई बटन पे क्लिक करने का सारी वीडियो का मज़ा लेने का पर आज की वीडियो जो की जैसा मैंने कहा आखरी वीडियो है स्रीज की जहां हम बात करने वा और Allounders में आउक्शन क्या क्या हैं साथ इसास सबसे पहले ये देख लेते हैं कि SRS ने IPL 2024 के आउक्शन में क्या कमाल करा था किसको खरीदा था क्या कुछ कमाल की बाइस थी भी या नहीं थी तो IPL 2024 के आउक्शन में SRS ने जिन प्लेस को खरीदा था वो थे Travis Head 6.80 करोड में अब अगर देखें कि SRS का ओवरॉल टीम कमोजिशन कैसा है तो भाई विकेटीपर्स ने के पास हैं ग्लैन फिलिप्स, उपरेंज सिंग यादव और हैं रिज क्लासें, बैट्समन ने के पास हैं अब्दुल समाद, एडियन मरकरम, राहुल तरिपाथी, मैंग अगरवाल, ट्रेविस हेड और अनमोल प्रीत सिंग, और लाउंडर्स ने के पास हैं वाशिंग्टन सुंदर, अभीशेक शर्मा, शाबास एहमद, सनवीर सिंग और नितीश कुमार, रिड़ी, बॉलर्स ने के पास हैं भूवनेश्वर कुमार, मारको जैंसन, पैट कमिन्स, टीन अट राजन, मैंक मारकंडे, उमरान मलेक, वनिंदू हसरंगा, जैदेव उनातकर्ट, आकार सिंग, और चटवेथ, सुबनमनियन, मैंने यहाँ पे बॉलर्स में शामिल करने को मारको जैंसन को करा है, पैट कमिन्स को करा है, हसरंगा को रहा है, यह अच्छी खासी बैटिंग भ देखते हुए, बॉलर्स की लिस्ट में रखा है, पर इन चीज़ जदा फरक नहीं पड़ता है, overall सारे प्लेर्स आपको पता चल गए हैं, किस किस काटेगरी में कौन से प्लेर्स हैं, के पास वही पता चल गया है, तो अब देख लेते हैं, कि जब हर काटेगरी से हम स्ट्रॉंग एस प्लेंग 11 होगी, वो हमें कैसी दिखेगी, पर वो देखने से पहले आप जल्दी से जाके डिस्क्रिप्शन और प्रिंट करेंड में दी हुए लिक से प्रिंस भाई की टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर लिजे, अगर अभी तक नहीं करा है, जिनोंने जॉ क्योंकि वो तो साहिर सी बाते नहीं कमा रहे होंगे, लेकिन दुख मुझे इस बात का है, क्यों उनको पता ही नहीं है कि प्रिंस भाई कितनी एकुरिट प्रिंस देते हैं, तुम भाई देखो तुमको टीम बनानी है, नहीं बनानी है, प्रिंस प्रिंस करनी है, नहीं करनी यह तुम्हारी मरदी है, तुम बस एक काम करो, एक बार जाके टिलीग्राम जिला जोइन करो, वाट्सैप पे जाके या फी डियम करो, वहाँ से एकुरेट प्रेडिक्शन श्रीम में उठाओ, उसके बाद जब प्रेडिक्शन उठाओगे, और उस दिन तुम टीम नहीं बना इतना समझा दिया है बाकि तुम समझदार हो जो ठीक लगे वो कल लो खेर मैं जानता हूं कि तुम करोगे तो वही जो तुम्हें ठीक लगता है लेकिन फिलहाल मैं तुमको बता देता हूं तो सबसे पहले अगर देखें कि SRH के पहले पोजिशन और दूसरे पोजिशन के प्लेर्स कौन से होंगे यानि इनके ओपनर्स कौन होंगे तो मैंने तो यहाँ पे रखा है मैंग अगरवाल और ट्रेविस हैड को जब आपके पास मैंग अगरवाल हों ट्रेविस हैड हों वो ट्रेविस हैड जो वर्ल्ल कप में धमाल मचा के आए हैं वो मैंग अगरवाल जो हाली में विजय हसारे टॉफी में कमाल करके आए हैं मुझे नहीं लगता कि इन से बहतर ओपनिंग चॉइस SRH के लिए कोई और तो बंदा रन तो मारी देगा यह हम सब जानते हैं इससे आगे बढ़े तो चौथे नमबर पे मैंने रखा है साउथ एफरीका के कैप्टेन और सेम टाइम पे SRH के भी कैप्टेन एडियन मरकरम को अभी तक देखो ओफिशली यह कनफॉर्म नहीं हुआ है कि IPL 2024 में मरकरम ह होंगे जो SRH की कप्तानी करेंगे क्योंकि Pat Cummins के आने के बाद से बहुत लोग यह कह रहे थे कि Cummins जो है वो SRH के कैप्टेन भी बन सकते हैं इसलिए उन पे इतना ज्यादा पैसा लुटाया गया है लेकिन भाई मुझे लगता है कि कैप्टेन तो मरकरम ही होंगे हर ठीक ह Cummins ने पिछले कुछ वक्त में बहुत कुछ जिताया है लेकिन भाई उसके पीछे ज्यादा काविलेज मुझको टीम की लगती है कैप्टेन की थोड़ी सी कम लगती है और मैंने अक्सर देखा है कि ऑस्चलिया में जब कप्तानी कर भी रहे होते हैं तो Pat Cummins बहुत कम करते हैं, Smith वगेरा जयादा कर रहे होते हैं, Warner वगेरा जयादा कर रहे होते हैं, सारिंस स्च्चन्स वही दे रहे होते हैं, Cummins ना के बराबर काम करते हैं और ये बात Cummins ने खुत कई सारी इंटर्व्यूस में कही है मैं उन लोगों मेंसे नहीं हूँ जो ये कहता हूँ कि Captain कुछ नहीं करता है टीम में बहुत बड़ा रोल होता है Captain का Captainी टीम बना सकता है Captainी टीम बरबाद कर सकता है मैं बस ये कहना चाहरा हूँ कि Australia को जो success मिली है उसके बीछे Cummins की Captaincy का रोल बहुत कम रहा है क्योंकि कमिंस ने कप्तानी ही बहुत कम कर रखी है रहते कप्तान पूरे मैच में है लेकिन कप्तानी का काम वो ज्यादा नहीं करते है अभी मैंने तुम को बता दिया है ना आने वाले मैचेस में तुम भी ये बात नोटिस करना तो खेर मैंने आपको ये बता दिया है कि चौते नमबर पे आएंगे एडियन मरकरम जो SRH की कपतानी करते हुए भी दिखेंगे हर किसी को चौका के रख दिया मैं बात कर रहा हूँ हैंरिज क्लासिन की पाँचवी पॉजिशन पे हैंरिज क्लासिन के आने के बाद चटी पॉजिशन की जब बारी आएगी तो वहाँ पे हमने रखा है अब्दुल समाद को ये देखते हुए कि अब्दुल समाद जरुवत पड़े थोड़ा बहुत यहां पर बॉलिंग करा सकते हैं और बैटिंग में नीचे आके लंबे-लंबे छक्के भी लगा सकते हैं इसलिए छटी पुजिशन जाएगी अब्दुल समाद के नाम इससे आगे बढ़े तो आएग का नाम पैट कमिंस का जो की भाई हम सब जानते हैं बैटिंग भी कर सकते हैं वो याद है न केके आर के लिए खेलते हुए मुंबई के खेला जो अर्च तक मारा था भाई पगला के रख दिया था ऐसा काम वो अब भी कर सकते हैं इसलिए सेवन पुजिशन पे आएगे नन तो शावास एहमत खेलेंगे भूलो मत ये दोनों ही जो बॉलर्स हैं ये भी अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं इसलिए मैंने साथवी पोजिशन से ही पैट कमिंस को लाना शुरू कर दिया क्योंकि आठवे नमबर पे भी चाहे शावास खेलें या फिर चाहे सुन्दर खेलें ये दोनों ही भाई जल्वे बिखेर सकते हैं अपनी पैटिंग से भी अब अगर नज़र डालें कि SRH के आखरी तीन प्लियर्स कौन से होंगे तो भाई ये तीनों की तीनों पेसर्स मैंने रखे हैं नवे नमबर पे रखा है सुइंग केंग भूनेश और कुमार को दसवे नमबर पे रखा है उमरान मलिक को और ग्यारवे नमबर पे रखा है नए नए यॉरकर केंग टीनटराजन को मतलब कुल मिला के तुम ये समझ गए होगे बॉलिंग इनकी कमाल की है खास कर इनके पेसर्स तो कमाल के हैं आप्शन्स देखो पैट कमिंस हैं उमरान मलि हैं वुनेशर गुमार हैं और टीनटराजन हैं इस्पिन थोड़ी सी कमजोर दिखाई परती है कि भाई अगर वाशिनस उंदर खेले या फिर शाबास खेले ये कोई बहुत कमाल के स्पिनर नहीं है लेकिन भूलो मत इस्पिन यहाँ पे एडियन मरकरम भी करा लेते हैं जर उपर किसी इंडियन को खिला के ये हसरंगा को टीम में शामिल कर सकते हैं क्योंकि हसरंगा भी जो हैं वो सी बॉलिन नहीं कराते हैं जरुवत पड़े तो कमाल की बैटिंग भी कर सकते हैं पर फिलहाल यही मेरी strongest प्लेंग 11 है तो यहाँ पे simply अगर मुझे चुनना होगा इ दिया है कि अगर सुदर खेलें तो शाबास हो जाएंगे इंपक्ट प्लेयर अगर अगर थोड़ी सी बाटिंग में जरुवत पड़ दहे तो अबदुल्समाद इस तरीके प्लेयर नहीं है कि भाई नीचे आकर लंबे-Lंबे चक्ये लगा सकते हैं तो ठीक ठाक बॉलिंग भी करा सकते हैं ऐसे ही एक प्लियर है उपेंदर यादव अगर थोड़ा सा बैटिंग में ज्याद जरूरत पड़ रही हो तो उपेंदर यादव को भी इस्तेमाल करा जा सकता है लेकिन भाई मैंने कहा ना अगर शावाज एहमद भी as an impact प्लियर आएंगे मान लो सुंदर ओल उने अक्सर हमने देखा था आर्चीवी के लिए किस तरीके से 30-40 संग की बहुत सारी पारियां खेली थी तो बैटिंग में मतलब उनका हाथ अच्छा चलता है तो कुल मिला के आपकी स्क्रीन पे आ रही है SRH की strongest प्लिंग 11 आप एक बार अच्छे नजर डाल सकते हैं और प्रिंस भाई के टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर दीजेगा क्योंकि आज के दिन लगपक 5-6 मैचिस है शाय जिनके बार में आप जानती भी नहीं होंगे और जरुवत भी नहीं है आपको तो बस एक ही जरुवत है करना कुछ नहीं है डिस्क्रिप्शन और पिन करेंड में दीओ ही लिंक से जा के टेलिग्राम चैनल को जॉइन करना है प्रिंस भाई के वॉट्स ल में प najwięसा च्छापना है थढ़ा धर-धर-धर-धर-धर-धर क्यूंकि भाई हम कमा रहे है इसलिए आपको बता रहे है बाकी आपको जो ठीक लगे वौ आप करिए आप समझदार त ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक लिए जैहिन, धन्यवाद